So hey guys welcome back to my channel. दोस्तों, आज के video में बात करने जा रहा हूं कि आप किस तरीके से एक 500 वाट के amplifier के साथ 400 वाट के दो बॉक्स कनेक्ट कर सकते हो। तो अब सबसे पहले क्वेश्चन ये आ जाता है कि भाई 500 वाट के amplifier में आप 800 वाट कैसे चला सकते हो? नहीं चला सकते। पहली बात, ये मुझे क्वेश्चन आया था कि 500 वाट के amplifier के साथ सर आप 400 वाट जो 8 ohms के speaker आते हैं, इंडिविजुअल बॉक्स जो रहता है 8 ohms का रहना चाहिए और 400 वाट का आउटपुट देना चाहिए, उस तरीके के दो बॉक्स को आप किस तरीके से 500 वाट के साथ कनेक्ट कर सकते हैं। तो एक डेमोन्स्ट्रेशन आपको एक छोटा सा डेमो दिखाऊंगा किस तरीके से आप इसको कनेक्ट करके इसके साथ बजा सकते हो। तो क्वेश्चन ये आता है कि क्या 500 वाट में 800 वाट चलेगा? तो पहली बात, चलाने के लिए आप इसमें आप हज़ार से 1500 वाट तक भी अगर आप कनेक्ट कर दोगे बॉक्स तो ये उठा लेगा कुछ टाइम के लिए। बट धीरे धीरे क्या होगा, मैं इसलिए इसका जो ऊपर का पैनल है खोल के रखा हूँ, तो आप ऊपर देखेंगे तो ये इसका सर्किट दिख रहा है। यहाँ पे आपको दो ट्रांसफार्मर दिख रहा है, एक प्राइमरी जो सप्लाई के लिए रहेगा, दूसरा आपका जो speaker के लिए जो speaker का आउटपुट ट्रांसफार्मर है वो रहता है। उसके बाद यहाँ पे आपका मेन मदरबोर्ड दिया हुआ है इसका पूरा amplifier का, जहाँ पे सर्किट रहता है। तो इसमें हीट होने वाला जो चीज़ रहता है वो यहाँ पे जो दो आईसी यहाँ पे आपको दिखेगी ना, वो रहती है। बाकी आप देखेंगे तो यहाँ जो पीछे में आपका इस तरफ यहाँ पे आप देखेंगे, यहाँ पे आपके ट्रांजिस्टर जो बीजेटी ट्रांजिस्टर बोलते हैं जिसको, ठीक है, ये आपके बीजेटी ट्रांजिस्टर हैं। अगर मैं इसको ओपन करके दिखाऊं तो इसका जो नंबर रहेगा मेरे ख्याल से तीन सतहत्तर तीन करके जो आता है हमारा, ये आपका एन पी एन ट्रांजिस्टर होता है। मैं इसको खोल के दिखाता हूँ, देख लेते हैं। देखिए थ्री डबल सेवन थ्री वाला है, ठीक है, टू एन लिखा है तो ये P sorry N P N transistor है, क्योंकि दो एन है, दो एन का मतलब क्योंकि एन पी एन में दो एन यूज़ होता है, एन पी एन है ना, तो एन पी एन ट्रांजिस्टर रहते हैं। तो यही हीट होते हैं। पहले जो amplifier आते थे, जो मतलब काफ़ी साल पहले जब वैक्यूम ट्यूब amplifier यूज़ करते थे, तो उसमें जो वैक्यूम ट्यूब रहते हैं वो इसका रोल यूज़ करते हैं। आज की डेट में बीजेटी जो ट्रांजिस्टर है वो यूज़ होते हैं। तो जब आपका लोड ज़्यादा रहेगा तो ये हीट होंगे, ये हीट होके ख़राब हो जाएंगे, ठीक है। और अभी जो है मॉसफेट आ रहे हैं, मॉसफेट जो मॉसफेट वाले भी आते हैं और आईसी वाले भी आते हैं, ठीक है। तो वो ये चार पांच जो तरीका रहता है इसको ऑपरेट amplifier बनाने का, तो उसमें सिर्फ यही चीज़ रहती है जो जल-, जल्दी हीट होकर ख़राब होती है। बाकी हो सकता है ट्रैक भी ख़राब हो सके, जो मतलब जो इसके ट्रैक रहते हैं, अ, मतलब मान लीजिए रेजिस्टेंस अगर ओपन हो गया तो, क्योंकि रेजिस्टेंस कभी भी शॉर्ट नहीं होता है, हमेशा रेजिस्टेंस ओपन होता है, तो अगर ओपन हो गया तो आपकी लाइन टूट जाती है। वो लाइन टूट जाएगी तो आपका क्या रहता है, कहीं ना कहीं मान लीजिए सप्लाई लाइन है तो सप्लाई लाइन ख़राब हो जाएगा, और उसका बेस लाइन है, मतलब अगर आपका प्री एम्प amplifier में बेस लाइन में अगर कोई रेजिस्टेंस ओपन हो गया तो प्रॉब्लम हो जाएगा, आपका बेस उतना अच्छे से नहीं आएगा, डिस्टॉर्शन क्रिएट होगा, काफ़ी सारे प्रॉब्लम्स आते हैं, ठीक है। और जब आप इसको ओवरलोड करते हैं, मान लीजिए ये 500 वाट का एम्पलीफायर, ऑब्वियस सी बात है 500 वाट का amplifier है, बट इसमें क्या है, इसमें आपको जो कंपनी रहती है आपको 700 से 750 वाट का जो मैक्सिमम आउटपुट है वो बताती है, 650 से 750 के बीच में मैक्सिमम आउटपुट इसका रहता है। तो अब इसमें अगर आप 800 वाट के दो बॉक्स चलाएंगे तो क्या चलेगा? बिल्कुल चलेगा, बट ये डिपेंड करता है कि आपका amplifier का कंडीशन कैसा है। अब ये amplifier को आप देखेंगे तो ये amplifier काफ़ी पुराना है, 10-12 साल पुराना amplifier है। इसको हमने अच्छे तरीके से रखने की कोशिश की है और फिलहाल अच्छा भी रखा है, बट इसका भी काफ़ी दिन से सफाई नहीं हुई है, तो इस तरीके से आपको दिख रहा होगा। तो इसको अभी अच्छे से क्लीन भी करना है, ठीक है, इसलिए मैंने इसको ओपन भी किया था और आपको दिखा भी दूँ इसलिए मैंने इसको ओपन किया है, ठीक है। तो मैं आपको अब कनेक्ट करके दिखा देता हूँ, ऑलरेडी कनेक्टेड है, ठीक है, सप्लाई वगैरह सब चालू है इसमें। मैं ऊपर हाथ रख रहा हूँ क्योंकि मुझे पता है कि इसमें कहाँ कहाँ सप्लाई आती है, कहाँ कहाँ नहीं आती है। डीसी पे ऑपरेट होता है, बट डीसी भी डेंजरस रहती है, आपको ये देखना रहता है, क्योंकि कभी कभार क्या रहता है ग्राउंड नहीं, मतलब <clears throat> मतलब कभी कभार क्या रहता है अर्थ प्रॉपर नहीं रहता है, तो आपको इसका जो ये जो आप देख रहे हैं मेटल का जो फ्रेम रहता है इसका, उस पर भी जो चेचिस रहती है उसमें भी आपको करंट मार सकता है। तो ये सब चीज़ का आप ध्यान दीजिए, उसके बाद ऑपरेट कीजिए अगर कोई भी काम करना है इसके अंदर, अगर खोल के। फैल वैसे अगर आपको इसको चलाना है तो कैसे चला सकते हैं, आ, सबसे पहले कनेक्ट कैसे कर सकते हैं। ये 400 वाट का है, ये 400 वाट का है, ये 8 ohms का, ये भी 8 ohms का है। अब 8 8 ohms के दो बॉक्स को अगर आपको कनेक्ट करना है तो कॉमन सी बात है, अगर आप इसको सीरीज़ में कनेक्ट करोगे तो 16 ohms होता है। 16 ohms का आपको इसके पीछे में जहाँ पे आपका speaker का कनेक्टिंग टर्मिनल्स दिया हुआ है, है ना, वहाँ पे अवेलेबल नहीं है। यहाँ पे आपको सिर्फ 4 ohms और 8 ohms दिया रहता है। तो ऑब्वियस सी बात है, इसको आप किस में कनेक्ट करोगे, पैरेलल में कनेक्ट करोगे। पैरेलल में कैसे, इसका प्लस और इसका प्लस आपस में जोड़ दीजिए, इसका माइनस और इसका माइनस आपस में जोड़ दीजिए, दो वायर वहाँ से खींच के आप इसको कॉम और 4 ohms में डालेंगे। 4 ohms में कैसे हो रहा है, 8 ohms और 8 ohms को अगर पैरेलल जोड़ते हो तो क्या होता है, वो आधा हो जाता है, जो कि 4 ohms होता है। One upon eight plus one upon eight is equals to one upon four. तो आपका जो टोटल इक्विवेलेंट इम्पीडेंस होता है वो 4 ohms का हो जाता है। यही चीज़ अगर आप सीरीज़ में करते तो ये एट प्लस एट, इसका फार्मूला है सीधा, आपको प्लस करना है सीरीज़ में, eight plus eight which is equal to sixteen ohms, तो आपका 16 ohms का इम्पीडेंस जो इक्विवेलेंट इम्पीडेंस होता है वो होता है, ठीक है। तो आपको मैं इसका बैक पैनल दिखाता हूँ। सो गाइस देखिए, अभी फ़िलहाल मैंने इसको 8 ohms में कनेक्ट कर दिया है, बट ये 4 ohms में कनेक्ट होगा, मैं इसको अभी चेंज कर दूंगा, ठीक है। तो यहाँ पे देखेंगे ये आपका जो है मॉडल है S P x four hundred, ठीक है। ये 8 ohms का आपका speaker रहता है, इसमें आपका एक नेटवर्क लगे रहता है जो आपका speaker और एक आपका ट्विटर जो ऊपर हाइस जिसको हम बोलते हैं वो चलाने के लिए रहता है नेटवर्क, ठीक है, जो आपका मिड फ्रिक्वेंसी और हाई फ्रिक्वेंसी को सेपरेट कर देता है। तो यहाँ पे हमने क्या किया है, प्लस माइनस में डायरेक्टली कनेक्ट कर दिया है।
जो ग्रीन वाला है वो आपका प्लस है और जो माइनस वाला है, जो आपका ब्लैक है वो आपका माइनस में है, ठीक है। उसी तरीके से अगर आप यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे भी हमने उसी तरीके से कनेक्ट किया है, ठीक है। वो सेम वायर जा रही है और वो ही वायर को हम क्या कर रहे हैं, यहाँ पे ले जाके कनेक्ट कर रहे हैं। कॉम जो रहेगा हमेशा माइनस रहता है, ठीक है। जो माइनस वाली लाइन रहती है वो कॉम में जाके कनेक्ट होती है। और अभी हम क्या करेंगे, जो 8 ohms में जो वायर है उसको हम 4 ohms में कनेक्ट कर देंगे। उसके बाद आप देख रहे हैं आउटपुट सॉरी इनपुट जो रहता है, जहाँ से आप आपका म्यूज़िक बजाना है वो आप कोई भी ऑक्स में दे सकते हैं, ऑक्स वन या ऑक्स टू, या फिर अगर आप चाहें तो लाइन इन में भी आप इसको डाल सकते हैं, ठीक है। लाइन, हाँ, इसमें दो प्री आउट दिया हुआ है। तो जो लाइन आउट रहता है वो आपका एक्चुअली दूसरे amplifier में देने के लिए रहता है, और प्री आउट भी जो रहता है मिक्सर वगैरह में जैसे रिकॉर्डिंग पर्पज़ के लिए देने के लिए रहता है। इसके ऊपर मैंने अच्छे से वीडियो बनाई है, आप उसको भी देख सकते हैं। और इस तरफ यहाँ देखेंगे तो यहाँ पे आपको आपके जो ड्राइवर यूनिट है उसको कनेक्ट करने के लिए दिया है। लाइन वाले जो विद विथ और विदाउट ट्रांसफार्मर वाले जो यूनिट रहते हैं उसको भी आप कनेक्ट कर सकते हो। और फ्यूज़ दिया है यहाँ पे आपको 8 एम्पियर का फ्यूज़ दिया है, ठीक है। और यहाँ पे सप्लाई लाइन है और यहाँ पे आपको 36 वोल्ट का डीसी सप्लाई का भी ऑप्शन मिलता है। अगर आपके पास एसी सप्लाई नहीं है, आपको गाड़ी वगैरह में चलाना है तो आप इसमें डीसी सप्लाई भी यूज़ कर सकते हो। 12 वोल्ट की 3 बैटरी को सीरीज में जोड़ के आप प्लस माइनस में कनेक्ट कर सकते हो। प्लस माइनस का हमेशा ध्यान रखना है, ठीक है। तो ये इसका बैक पैनल है, ज़्यादा इसमें कुछ भी आपको कॉम्प्लिकेटेड नहीं लगेगा, बहुत सिंपल सा प्रोसेस है। जस्ट आपको पैरेलली कनेक्ट करना है और यहाँ पे जो आपका कॉम और फोर ओम्स है उसमें कनेक्ट कर देना। अभी मैं इसको फोर ओम्स में कनेक्ट कर देता हूँ, ठीक है। उसके बाद आपको तो दोस्तों उसके बाद आपको मैं इसको चला के दिखा देता हूँ। चला के दिखाने से पहले पीछे का connection कर लेंगे। और यहाँ पे अगर आपको कुछ कन्फ्यूजन है तो ये भी क्लियर कर देता हूँ, शॉर्ट में बता देता हूँ आपको। ये जो इतना सेक्शन है ये आपका माइक का सेक्शन है, 1 2 3 4 5, यहाँ उसके वॉल्यूम कंट्रोल्स दिए हैं। और नीचे में आपको ऑन ऑफ का स्विच दिया। अगर इसको आप ऑन कर देते तो लाइट जलेगी और ये आपका जो क्या बोलने से माइक है ऑन हो जाएगा। जैसे कि मैं इसको अब चालू कर देता हूँ, ठीक है। ये अभी आपका जो बॉक्स है वो चालू हो चुका है, आपने साउंड भी सुन लिया। अब ये ऑन ऑफ यहाँ से आप कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद सेकंड, थर्ड, फोर्थ, फिफ्थ, उस तरीके से आप जो अपना पर्टिकुलरली चैनल है उसको आप चला सकते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे ध्यान से देखेंगे तो आपको यहाँ पे 7 माइक दिखेगा और यहाँ पे आप देखेंगे यहाँ 5 माइक है, 6 और 7 इधर दिया हुआ है। तो उसके हिसाब से अब 6 और 7 डायरेक्ट रहेगा, 6 और 7 में आपको स्विच नहीं मिलता है और 1 से लेके 5 तक में आपको स्विच दिया हुआ है, उसको आप बंद चालू कर सकते हैं। यहाँ पे आपका माइक कनेक्ट होता है, ठीक है। उसके बाद ये आपके दो ऑक्स के वॉल्यूम कंट्रोल्स हैं, यहाँ से आपका ऑक्स का जो वॉल्यूम कंट्रोल है वो कनेक्ट कंट्रोल होगा, ठीक है। ऑक्स वन और ऑक्स टू दोनों में आप डाल के जो भी अपना म्यूज़िक है बजा सकते हैं और कंट्रोल कर सकते हैं। मतलब मोबाइल से अगर आपको बजाना है तो आप ऑक्स वन या ऑक्स टू में डालेंगे। ऑक्स वन में जैसे हमने अभी डाला तो ये हम कंट्रोल करेंगे, ठीक है। और उसके बाद यहाँ पे आपका ड्राइवर यूनिट और क्या है आपका बॉक्स speaker के लिए, क्योंकि हमने यहाँ पे अभी बॉक्स कनेक्ट किया है तो हम इसको बॉक्स speaker में कनेक्ट किए हैं। और जब ड्राइवर यूनिट कनेक्ट करना होगा तो आप इसको इस तरफ करेंगे, ठीक है। फिलहाल अभी मैं इसको वापस इस तरफ कर दे रहा हूँ, ठीक है। तो ये आपका बेस और ट्रेबल जो फ्रिक्वेंसी के कंट्रोल्स हैं वो आपको यहाँ पे मिल जाते हैं, ठीक है। और ये आपका मास्टर है। मास्टर क्या होता है, जो भी चीज़ आपने यहाँ पे सेट की है उसका जो टोटल कंट्रोल रहता है वो यहाँ पे रहता है। अगर इसको आपने कम आ, मतलब बढ़ाया नहीं तो आपको कोई भी आउटपुट बाहर नहीं जाएगा। एक तरीके से ये एक वॉल्व है जो पूरा आपका आ, जैसे वाटर सप्लाई अगर मान सकते हैं, अगर टंकी में पानी को रोकना है तो आप वॉल्व यूज़ करते हैं, वही आप एक तरीके से समझ सकते हैं कि कितना आउटपुट आपको देना है वो आपका मास्टर कंट्रोल कर सकता है, ठीक है। बाकी आपका यहाँ से भी कंट्रोल होता है। तो इसको नॉर्मली हम मिड में रखते हैं कभी भी चलाने के लिए। और जैसे लोड का बात करते हैं लोग कि आ, मैंने इसमें हज़ार वाट का एम्पलीफायर, जैसे पाँच सौ वाट का amplifier है, इसमें लोग सात सात सौ वाट के दो speaker चलाते हैं और मुझे कमेंट करते हैं कि मैंने तो चलाते हैं बहुत अच्छा चल रहा है। बट धीरे धीरे आपका जो amplifier की लाइफ है वो कम आ, मतलब धीरे धीरे रिड्यूस होते जाती है। तो क्या एक्चुअली ऐसा रहता है कि अगर आप पाँच लीटर की टंकी में अगर दस लीटर का पानी भरोगे तो वो नहीं सहन कर पाएगा, पूरा पानी बाहर गिरने लग जाएगा, है ना। वही चीज़ इसमें भी है कि जो इसमें दिया गया है उतना अगर आप इसको यूज़ करेंगे तो ये आपका लाइफ इसका ज़्यादा रहेगा, ठीक है। तो दोस्तों इतना था, अब मैं इसको आपको टेस्ट करके दिखा देता हूँ कैसा साउंड आ रहा है।
सो गाइस ये थी आज की video. उम्मीद करता हूँ आपको video पसंद आई होगी। अगर आपको video पसंद आई तो प्लीज़ चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करना, इस video को ज़रूर लाइक करना। एंड थैंक्स फॉर वॉचिंग. मिलते हैं अगली video में।